एक तरफ उत्तर प्रदेश सरकार अयोध्या मामले को लेकर सुरक्षा के दावे कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ farrukhabad शहर में हैंड ग्रेनेड मिलने की दूसरी घटना से पुलिस प्रशासन की नींद उड़ा दी है। अयोध्या मामले पर फैसला आने के बाद जिंदा हैंड ग्रेनेड मिलने के बाद खतरे के संकेत हैं। बताया जा रहा है कि सदर कोतवाली की चौकी पांचाल घाट क्षेत्र के गांव धीमरपुर के रहने वाला नाबालिग बच्चा अपने अन्य साथियों के साथ गंगा में मछली पकड़ने गया था। उसी समय उसके जाल में एक थैला मिला, जिसमें ज्यादा वजन होने के कारण उसने उसको पलट दिया तो उस थैले से दो जिंदा हैंड ग्रेनेड निकले, जिसकी जानकारी बच्चे ने अपने घर वालों को दी, जिसके बाद लोगों ने पुलिस को सूचना दी। वहीं सूचना मिलने के बाद चौकी प्रभारी मौके पर पहुंचे और मौके पर स्थिति का जायजा लेने के बाद उच्च अधिकारियों की जानकारी दी। ग्रेनेड मिलने से आसपास के गांव के सैकड़ों लोग देखने के लिए जमा हो गए।
आज गंगा जी में दो बच्चे हैं, एक का नाम राम है और एक का विशाल है, दोनों नाबालिग हैं। तो वो पैसे ढूंढ रहे थे, किनारे पर ही लगभग एक फीट डेढ़ फीट पानी रहा होगा, तो वहाँ पर उनको एक बोरी मिली। उस बोरी को उन्होंने जब बाहर निकाला, बाहर निकाल खोला तो उसमें दो हैंड ग्रेनेड थे। क्योंकि बच्चे छोटे हैं, लेकिन उन्होंने बताया कि हमने टीवी में देख रखा था, इसलिए मुझे लग गया कि ये बम है, तो मैंने तत्काल उसको फिर से वहीं पानी में बगल में रख दिया। तो ये दो हैंड ग्रेनेड हैं और इसमें पिन लगी हुई, इसका मतलब कि जीवित हैं और किसी ने ला करके जानबूझकर गंगा जी में डाला है। आ, बोरी में काई वगैरह लगी है, इसका मतलब कि कई दिन पहले डाला गया है। और चूंकि ये पैरामिलिट्री या मिलिट्री के पास होते हैं, सिविल पुलिस के पास तो होते नहीं हैं। अब कहाँ से आया, कैसे आया, इसकी जानकारी की जाएगी।
बता दें कि पिछले महीने शहर के मोहल्ला बजरिया फील्ड में भी एक जिंदा हैंड ग्रेनेड मिला था, जिसका अभी तक पुलिस खुलासा नहीं कर पाई। फिलहाल हैंड ग्रेनेड की दूसरी घटना से पुलिस में हड़कंप मच गया और पुलिस मामले की गंभीरता से जांच कर रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए farrukhabad से दिलीप कटियार की रिपोर्ट।